हलो फ्रेंड्स कल हमने देखा grid कैसे बनाना है आज हम देखेंगे grid में हमें images कैसे डालना है कल हमने grid में images तो कल का ही page हम open करते है भी कल हमने work out किया था doc, doc में जाके 4-0 उसमें हमने examples examples में जाकर ने बार top fix उसमें हमने इसको right click किया यहाँ पे edit notepad इसमें हमने अभी already मैंने code डाल दिया है तो आप इसको फुरा type कर लिजिए अभी imgsrc kbcalmedia.png यह image मैंने पहले ही इसमें folder में रखी है यहाँ पर, यहाँ पर index page है मेरा और इसमें ही मैंने यह image रखी है kbcalmedia आप image देख लिजिए और इसका extension है png extension दिखाए दे रहा है png तो वही हमने यहाँ पर use किया है png extension image src kbcalmedia png class यह bootstrap का class use करना पड़ता है img-responsive यह bootstrap का class है अगर यह use करते हैं तो यह add to responsive हो जाती है पूरी image और यहाँ पर जो भी हमें नाम उसको यह करना है display करना है उसके उपर जाने के बाद में नाम आना चाहिए तो वह हम यहाँ पर डाल लेते हैं इसको save किया और इसके height और width और height हम यहाँ से डाल सकते हैं अभी हमने यहाँ पर grid first एक grid में 12 column होते हैं कल मैंने बताया था अभी उसी में ही 4-4 के 3 की यह हमने अभी एक 4 का है यह एक 4 का है और एक 4 का है यह grid यहाँ से start हुआ due class और यहाँ पर close हुआ है उसके बाद में हमने यहाँ पर यह दिया है BR नीचे के line में जाने के लिए उसको हटा देते हैं अभी इसको save कर दिया अभी दूसरे second हमने यहाँ पर डाला है वही image डालिए img, src, kbcsolmedia.png यहाँ पर class हमने यूज के आए thumbnail तो यहाँ पर thumbnail, img, thumbnail इसमें होता है कि जो image है उसमें borders आ जाती है और यहाँ पर अभी देख लिजिए result के आ रहा है, refresh करते है जैसे हम image पर चले गए तो यहाँ पर नाम आएगा kbcsolmedia यह जो first वाली image है हमने देखी थी यह img response you जैसी image है, वैसी की वैसी यहाँ पर आ जाएगी और जो thumbnail हमने देखा था img thumbnail तो thumbnail में क्या होता है जो भी image है, उसको इस तरह से ऐसी border आ जाएगी यहाँ पर आप देख रहे हों कि border नहीं आई है मगर thumbnail में यहाँ पर एक border आई हुई है यह border आ जाएगी इसमें second जो है img circle यह हमने डाल दिया यहाँ पर पुरा information और यहाँ पर हमने class यूज़ किया img circle ही तो यहाँ पर यह circle में आ जाएगी gold round में यह image आ गई है मगर यह transparent image होने से आपको नहीं दिखाए दे रही है इसके जगा पर आप अगर कोई दुसरी image ले देते हो तो वो circle गोल आ जाएगी है आप यहाँ पर आलग-अलग images डाल कर चेक कर लिजिए और class यही यूज़ करना है आपको IMG response U 2nd class A IMG thumbnail 3rd class A IMG circle ओके थैंक यू